सो, नमस्कार दोस्तों, फिर आप सभी का एक बार स्वागत है हमारे से एक और नए और काफी कमाल से वीडियो में। आपने दोस्तों जरूर सोचा होगा मैंने हाई क्यों नहीं बोला, क्योंकि दोस्तों मुझे थोड़ी इंडियन वाली फीलिंग आ रही है, क्योंकि दोस्तों मेरे हाथ में है brand new Indian phone Micromax की तरफ से आने वाला Micromax In 1b। इस video में दोस्तों करेंगे इसी बॉक्स को अनबॉक्स एंड दोस्तों मैं दूंगा इस फोन का डिटेल्ड एंड दोस्तों ऑनेस्ट रिव्यू करेंगे दोस्तों इस फोन का camera test, performance test, everything about this phone. So guys बने रहिए हमारे इस वीडियो में। मेरा नाम है आदित्य, आप सभी देख रहे हैं Royal Tech Pro। तो गाइस ये फ़ोन मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था। आप भी दोस्तों काफ़ी इजीली फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करके इस फ़ोन को मंगा सकते हैं। सो गाइस ये रहा मेरे पास में बॉक्स, हटाते हैं इसके ऊपर के प्रोटेक्टिव लेयर को एंड देख लेते हैं दोस्तों इसी के बॉक्स को। तो गाइस फ्रंट में काफ़ी बड़ा सा इन लिखा गया है बाई Micromax एंड बॉक्स के पीछे की तरफ आपको ढेरों सारी हाईलाइट्स देखने को मिल जाएंगी। इन्हीं सारी हाईलाइट्स को हम आगे वीडियो में डिटेल में देखेंगे। एंड दोस्तों प्योर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस आपको इस फोन में मिलने वाला है, नो एड्स नो ब्लोटवेयर के साथ में। एंड गाइस ये phone purely made in India है, hashtag in for India. And guys आपको नीचे की तरफ प्राइस डिटेल मिल जाएगा। इसमें जो प्राइस लिखा गया वो थोड़ा ज़्यादा है, मैं एक्चुअल प्राइस आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। Now guys चलिए करते हैं बॉक्स को अनबॉक्स, ब्रेक करते हैं इसके दिए गए सील को, अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्स करते ही आपको पहले दोस्तों फोन ही देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं दोस्तों ये रहा फोन। फिलहाल हम रखते हैं इसी फोन को साइड में, देख लेते हैं दोस्तों दिए गए बॉक्स कंटेंट को। तो गाइस अंदर की तरफ आपको एक एनवेलप मिलता है जिसके अंदर एक इजेक्टर टूल पिन देखने को मिलता है। अंदर की तरफ आपको एक यूजर गाइड मिलता है एंड दोस्तों एक स्क्रीन कार्ड जो कि दोस्तों काफी अच्छे क्वालिटी का मिल जाता है। एंड गाइस आपको इसमें एक अडेप्टर मिलता है वही पुराने स्टाइल में जो कि दोस्तों टेन what के चार्जिंग के साथ में आता है। एंड गाइस आपको साथ में एक यूएसबी टू सी केबल मिलता है। ये काफी इंटरेस्टिंग बात है कि दोस्तों आपको इस प्राइस के रेंज में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है। सो गाइस यही थी इस फोन की कुछ बॉक्स कंटेंट, ईयरफोन एंड दोस्तों बैक कवर आपको इसके बॉक्स कंटेंट में देखने को नहीं मिलता है। तो गाइस ये रहा मेरे पास में फोन, हटा लेते हैं इसके सारे लगाए गए प्रोटेक्शन को एंड देख लेते हैं इसी फोन के लुक को। तो guys how gorgeous it's looks like. इसके कलर का नाम है दोस्तों पर्पल एंड दोस्तों ये Redmi nine A and Poco C three phone के स्टाइल के लुक जैसा है। आपको दोस्तों ट्वेंटी परसेंट प्लेन बॉडी मिलता है कैमरे से नीचे से एंड दोस्तों एट्टी परसेंट आपको दोस्तों लाइनिंग लाइनिंग सा बॉडी देखने को मिलता है। पास से देखेंगे तो गाइस आपको लाइनिंग काफी क्लियरली नजर आएगा एंड दोस्तों साइड में प्लेन बॉडी भी दिख जाएगा। एंड गाइस ये प्लास्टिक बॉडी पूरी तरीके से है, काफी हार्ड इसका बैक दिया गया है। एंड गाइस मुझे इसका लुक काफी ज्यादा पसंद आया। फोन के पीछे की तरफ आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलता है, एक फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है एंड नीचे काफी अच्छे तरीके से इन लिख के ब्रांडिंग की गई है। एंड दोस्तों फोन के आगे की तरफ आपको we display देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों इस फोन का वेट वन एट्टी एट ग्राम है। एंड दोस्तों कर लें इस फोन का साइड रिव्यू। तो फोन के राइट साइड में आपको पावर बटन मिल जाता है, उसके ऊपर volume rockers up and down. Phone के ऊपर की तरफ आपको कोई सेटअप देखने को नहीं मिलता। फोन के दूसरे साइड में आपको दोस्तों सिम ट्रे का ऑप्शन मिलता है जिसमें आप दो सिम के साथ एक माइक्रो एसडी कार्ड काफी आराम से लगा पाएंगे। एंड गाइज आपको इसमें गूगल असिस्टेंट का बटन मिलता है जिसको आप इस तरह से इनेबल कर पाएंगे। ये काफी अच्छी बात आपको मिल जाती है इस फोन में। एंड गाइस फोन के नीचे की तरफ आप सभी का प्यारा मेरा प्यारा ऑक्स जैक मिल जाता है, उसके बगल में माइक्रोफोन, उसके बगल में टाइप सी पोर्ट। फोन के पीछे की तरफ आपको एक स्पीकर मिलता है। फोन के आगे की तरफ भी आपको एक स्पीकर मिलता है कॉलिंग के लिए। आपको इसमें स्टीरियो साउंड का ऑप्शन नहीं मिलता है।
Now guys बात करें इस फ़ोन की डिस्प्ले की तो आपको इस फ़ोन का डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.52 इंचेस का, काफ़ी मीडियम साइज़ इसका फ़ोन है दोस्तों। इन सब साइज़ की फ़ोन मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं, काफ़ी हैंडी फील होता है। एंड दोस्तों डिस्प्ले टाइप आपको H D plus I P S display मिल जाता है, आपको resolution seven twenty into sixteen hundred pixel का मिल जाता है। एंड दोस्तों बात करें ब्राइटनेस निट्स की तो गाइस मुझे ब्राइटनेस निट्स इसका उतना ज़्यादा नहीं लगा, लो करने पर काफ़ी ज़्यादा लो हो जाता है, बट दोस्तों हाई करने पर आपको उतना हाई नहीं मिलेगा ब्राइटनेस। अगर आप धूप वगैरह में जाएंगे तो थोड़ी मोड़ी दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है। एंड गाइज आपको इस फोन में ट्वेंटी टू नाइन का रेशियो मिल जाता है। तो गाइज बात करें क्वालिटी की तो आपको इसमें काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिलती है, लॉन्ग लास्टिंग तक आप इस फोन को यूज़ करेंगे तो आपके आंखों में भी कोई परेशानी नहीं होगी। इस प्राइस रेंज के हिसाब से दोस्तों इस फोन का डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो गाइस आपको इस फोन में प्रोसेसर मिल जाता है मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी फाइव का। यही सेम प्रोसेसर दोस्तों आपको पोको सी थ्री फोन में भी देखने को मिला था। ऑक्टा कोर के साथ में आता है दोस्तों टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ के फ्रीक्वेंसी के साथ में। एंड दोस्तों रैम आपको दो जीबी मिल जाएगा, रोम आपको थर्टी टू जीबी मिल जाएगा। एक्सपेंडेबल है ये फोन दोस्तों वन ट्वेंटी एट जीबी तक। एंड दोस्तों इस फोन में आपको एंड्रॉइड टेन भी देखने को मिलता है। एंड गाइस इस फोन में आपको काफ़ी क्लीन एक्सपीरियंस होने वाला है क्योंकि दोस्तों इसमें एंड्रॉइड गो एडिशन दिया गया है। नो ब्लोटवेयर, नो एड्स, आपको दोस्तों काफ़ी क्लीन एक्सपीरियंस मिलेगा। एंड गाइस आपको गूगल के apps, Google message, Google call, Google का डुओ, गूगल के फाइल्स को, हर एक गूगल का ऐप आपको इस फोन में देखने को मिलेगा। That's interesting. And दोस्तों एक और बात इंटरेस्टिंग है कि आपको इस फोन में बैटरी मिलती है लॉन्ग लास्टिंग 5000 एम ए एच की। काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। तो गाइस आपको फ़ोन के पीछे की तरफ दो कैमरा का सेटअप मिलता है, जिसमें से दोस्तों पहला कैमरा है थर्टीन मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ में, दूसरा आपको टू मेगापिक्सल का मिल जाता है। एंड दोस्तों इसके रियर कैमरे से आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे मैक्सिमम टेन एटी पी तक। एंड दोस्तों फ्रंट में आपको सिंगल कैमरा मिलता है एट मेगापिक्सल का। एंड दोस्तों फ्रंट से आप video recording maximum ten eighty P तक कर पाएंगे। एंड इसके कैमरे में कई सारे कैमरा मोड्स मिल जाते हैं, जैसे कि photo mode, portrait mode, panorama mode, video mode, beauty mode, night mode जैसे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ आपको दोस्तों ए आई कैम मिल जाता है, एच डी आर मिल जाता है, टाइमर जैसा ऑप्शन मिल जाता है। फ्रंट कैमरे में भी आपको photo mode, portrait mode, beauty mode जैसे ऑप्शन मिलते हैं। ऊपर की तरफ आपको टाइमर एंड एच डी आर भी मिल जाता है। मैंने कई सारी फोटोज खींची हैं एंड वीडियो रिकॉर्डिंग भी की है, मैं इस वक्त आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।
सो गाइस ये जो आप वीडियो देख रहे हैं वो दोस्तों मैं Micromax In 1b phone से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिसका रिजोल्यूशन दोस्तों मैंने टेन एट्टी पी सेट किया हुआ है। आप दोस्तों देख के बताइए इसका रिकॉर्डिंग आपको कैसा लगा। मुझे तो दोस्तों ऑन एवरेज लगा इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से दोस्तों इसमें आपको काफ़ी अच्छा वीडियो रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाता है। कलर डेप्थ देखिए दोस्तों तो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। बात करें फोकस की तो गाइस आपको इसमें ऑटो फोकस का ऑप्शन मिल जाता है। देख सकते हैं दोस्तों ऑटो फोकस इसका काफ़ी अच्छा वर्क करता है। एंड ब्लर देखिए तो काफ़ी साफ ब्लर आपको देखने को मिल जाता है। एंड गाइस देख सकते हैं हटाते ही आपका ऑटो फोकस काफ़ी तेज़ी से काम करता है। एंड गाइस ये वीडियो रिकॉर्डिंग मैं दोस्तों इसी के माइक्रोफोन से ही कर रहा हूँ, तो गाइस आप इसके माइक्रोफोन का भी अंदाज़ा इस वीडियो रिकॉर्डिंग के तहत लगा सकते हैं। तो गाइस मैं ये video Micromax In 1b phone के फ्रंट कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिसका रिजोल्यूशन दोस्तों मैंने टेन एट्टी पी सेट किया हुआ है। एंड दोस्तों मैं इस वक्त मूवमेंट पे हूँ, तो गाइस आप स्टेबलाइजेशन का भी पता लगा सकते हैं। मुझे तो दोस्तों इसका कलर डेप्थ इसके वीडियो रिकॉर्डिंग में ठीक ठाक लगा। एंड, uh, आप बताइए दोस्तों आपको इसका video रिकॉर्डिंग फ्रंट कैमरे से कैसा लगा।
तो गाइस ये सारी कुछ शॉर्ट्स मैंने इसी के फ़ोन से लिए हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों हर फोटो की कलर डेप्थ काफ़ी अच्छी मिलती है, शार्पनेस वगैरह भी काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है, डिटेलिंग्स भी काफ़ी अच्छी मुझे लगी। बट दोस्तों जब मैं फोकस कर रहा था फोटो खींचते वक्त तो गाइस मुझे फोकस करते वक्त काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा था। बट दोस्तों इसका जो फोटो आता है वो काफ़ी अच्छा आता है। आप कमेंट करके बताइए आपको इसकी फ़ोटोज़ वगैरह कैसी लगती हैं। एंड दोस्तों ये सारी कुछ वाइड रेंज शॉट हैं। वाइड रेंज शॉट आपको थोड़ा अच्छा मिलेगा दोस्तों, बट दोस्तों आपको सॉफ्टनेस या कहें तो स्मूथनेस ज़्यादा देखने को मिलता है वाइड एंगल में, डिटेलिंग्स थोड़ा कम मिलेगा। एंड दोस्तों ये सारी कुछ सेल्फीज़ हैं जो कि मैंने इसी के फ्रंट कैमरे से लिए हैं। काफ़ी अच्छी अच्छी सेल्फीज आती हैं। पोर्ट्रेट शॉट आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी पोर्ट्रेट शॉट भी आती हैं। फ्रंट कैमरे में दोस्तों कलर डेप्थ एंड दोस्तों शार्पनेस वगैरह भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। एडिशनल ब्यूटी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो गाइस इसका फ्रंट और रियर कैमरा काफ़ी अच्छा है इस प्राइस सेगमेंट के फ़ोन में। Now guys बात करें परफॉर्मेंस की तो गाइस इसमें प्रोसेसर लगाया गया है हीलियो जी थर्टी फाइव, यही same processor Poco C three phone में भी लगाया गया था। तो गाइस इसमें मैंने परफॉर्मेंस टेस्ट भी कई सारे किए हैं, कई सारे ऐप्स को खोला बंद किया एंड रिसेंट में जाके उन्हीं ऐप्स को बार बार खोला। तो गाइस जब मैं दूसरे ऐप को खोल रहा था, एक ऐप को खोलने के बाद तो गाइस मुझे बफरिंग टाइप की प्रॉब्लम नज़र नहीं आई या दोस्तों लैगस टाइप की प्रॉब्लम अभी तो नहीं नज़र आई। बट दोस्तों बाद में चल के क्या परफॉर्मेंस रहेगा ये मैं अभी नहीं बता सकता। बट दोस्तों इतना कह सकता हूँ कि पोको सी थ्री फ़ोन में अभी तक कोई दिक्कत मुझे नज़र नहीं आती है। तो गाइस इसमें भी वही चिपसेट लगा है, तो गाइस इसमें भी आपको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं तो। बात करें गेमिंग की तो आप इसमें पबजी मोबाइल लाइट जैसे गेम्स को काफ़ी ईजिली रन करा पाएंगे, थोड़ी मोड़ी आपको ग्राफिक्स स्लो देखने को मिल सकती हैं। तो गाइस आपको इस फ़ोन में फिंगरप्रिंट एंड फेस आईडी का दोनों का ही ऑप्शन मिलता है, ये काफ़ी अच्छी बात मुझे लगी। कर लेते हैं उन्हीं का स्पीड टेस्ट थी। तो गाइस यहाँ पे मैंने अपनी face ID and fingerprint ID दे दिया, कर लेते हैं टेस्ट। तो गाइस देख सकते हैं काफ़ी तेज़ी से फेस अनलॉक हो जाता है। कभी कभी दोस्तों फेस अनलॉक आपका फंस जाता है, रुक सा जाता है, बट दोस्तों चिंता की बात नहीं है। यही सेम प्रॉब्लम आपको सेम रेंज के फ़ोन पोको सी थ्री में भी देखने को मिला था। एंड गाइस कर लेते हैं फिंगरप्रिंट का टेस्ट। तो गाइस देख सकते हैं फिंगरप्रिंट भी थोड़ा मोड़ा फंसता है, बट दोस्तों कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा लेट आपको फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा। पर दोस्तों ये नॉर्मल इशू आपको Poco C three and Redmi nine A phone में भी जैसे देखने को मिला था। इस प्राइस के रेंज में दोस्तों आपको अगर फिंगरप्रिंट एंड फेस अनलॉक मिल जा रहा है तो गाइस यही काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि दोस्तों जियोनिक टाइप के फ़ोन्स में आपको या तो फेस अनलॉक नहीं मिलेगा या तो दोस्तों फिंगरप्रिंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। बात करें प्राइसिंग की तो गाइस आपको ये फ़ोन फोर जी बी रैम के साथ सिक्सटी फोर जी बी रैम के साथ सेवन ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा। और भी दो तीन वेरियंट्स आपको इस फ़ोन के देखने को मिल जाएंगे, आप इजीली फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं दोस्तों। तो गाइस लगभग मैंने आपको हर एक इन्फॉर्मेशन इस फोन की इस video में आप तक दोस्तों पहुंचा दी है। अगर दोस्तों एट लास्ट मैं बात करूं इस फोन की कुछ इंटरेस्टिंग प्रोज के बारे में तो गाइस आपको इस फोन में कोई ऐड कोई ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता है, काफ़ी क्लीन एक्सपीरियंस आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है। एंड गाइस आपको इस फोन में गूगल के ऐप्स देखने को मिलते हैं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात मुझे लगी। एंड गाइस आपको इस फोन में टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है, इस प्राइस सेगमेंट में दोस्तों टाइप सी मिलता है, ये भी काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। एंड गाइस आपने इसके कैमरे के शॉट्स देखे जो रियर और फ्रंट कैमरे से ली गई हैं, वो भी इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से दोस्तों ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाती हैं। Now guys अगर मैं बात करूं इस फोन की कुछ कॉन्स की तो गाइस मुझे इसके फिंगरप्रिंट एंड फेस अनलॉक का स्पीड थोड़ा सा स्लो लगा।
बट दोस्तों इसी प्राइस रेंज में Redmi 9A आता है, Poco C3 आता है, उसमें भी दोस्तों आपको सेम प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। बट दोस्तों ये फ़ोन उन दोनों फ़ोन से काफ़ी अच्छा है। तो गाइस मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि आप उन दोनों फ़ोन से ज़्यादा प्रेफरेंस इस फ़ोन को दे सकते हैं। तो गाइस इस video में इतना ही। उम्मीद है आप सभी को मेरी ये video जरूर पसंद आई होगी। अगर दोस्तों पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर दीजिए, video को Like एंड शेयर भी कर दीजिए। एंड दोस्तों अगर आपको डेली टेक न्यूज़ चाहिए, अगर हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो गाइस आप हमारे Instagram Handle को, ट्विटर हैंडल को, फेसबुक हैंडल को जाके फॉलो कर सकते हैं। तो गाइस बस इस video में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।